Hello and welcome to DNA Editor's Table. मैं हूं शिवम वर्मा और मेरे साथ इस समय मौजूद हैं डीएनए के एडिटर तनवीर आज़म। आज हम जम्मू और कश्मीर में होने वाले चुनावों के ऊपर चर्चा करेंगे और हम ये चर्चा करेंगे कि jammu kashmir में होने वाले चुनावों में सीएम के सबसे बड़े दावेदार कौन चेहरे हैं। तो उनमें सबसे बड़े चेहरे तो सर एक तो mehbooba mufti हैं, सबसे बड़े नाम जो मैं कहूँगा, omar abdullah, farooq abdullah जो उनके omar abdullah के पिता हैं, और ghulam nabi azad भी हैं। तो सर आपको क्या लगता है इन सब में से कौन से जो नेता हैं वो इस बार सीएम के सबसे बड़े दावेदार हैं?
देखिए, jammu kashmir में जो इलेक्शन है वो पिछले दस सालों में पहला इलेक्शन है और आर्टिकल 370 के जाने के बाद, हटने के बाद पहला इलेक्शन है। तो ये इलेक्शन एक मतलब हिस्टोरिक इलेक्शन है, there is no double thought about this. अब ये कि इस चुनाव के बाद वहाँ का चीफ मिनिस्टर कौन बनेगा, और ये भी कि अब वो स्टेट नहीं है, अब वो यूनियन टेरिटरी है, तो उस जो तीन चार जो मेजर पार्टीज़ हैं जो फ्रेम में हैं, वो एक तो national conference है अब्दुल्ला की, farooq abdullah और उनके बेटे omar abdullah मेन है।
यूनियन टेरिटरी में
दूसरी है पीपल डेमोक्रेटिक जो पार्टी है वो pdp जो उनकी है, mehbooba mufti, उनके फादर साहब थे मुफ्ती सईद, उनके बाद mehbooba mufti हैं।
mehbooba mufti,
और तीसरी congress है और चौथी है bjp.
bjp,
तो जो चीफ मिनिस्टर, जो लास्ट चीफ मिनिस्टर जो थी वो तो मतलब mehbooba mufti थी। उस वक्त जब चुनाव हुए थे दस साल पहले तो किसी भी पार्टी को मेजोरिटी नहीं आई थी। फिर congress सॉरी pdp और bjp ने मिलकर पार्टी बनाई थी।
bjp ने गठबंधन।
इलेक्शन के बाद उन्होंने अलायंस ये किया था और उसके बाद मुफ्ती मोहम्मद सईद ने पहले वो एज अ चीफ मिनिस्टर वो ओथ लिया था और फिर उसके बाद जब उनकी डेथ हो गई तो फिर mehbooba mufti चीफ मिनिस्टर बनी।
हम्म।
ये इलेक्शन जो है, एक बात तो साफ़ है कि नब्बे सीटों का चुनाव है। पिछले बार 87 सीट्स थी, इस बार तीन सीट ऐड हुई हैं।
हम्म।
किसी भी पार्टी को, मेरे ख्याल से किसी भी पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिलेगी, ये तो तय है।
हम्म। हम्म।
congress तो खैर इतनी सीटों पे लड़ ही नहीं रही कि अगर वो सारी की सारी सीटें भी जीत जाएं तो वो फिर भी तैंतीस चौंतीस सीटों पे लड़ रहे हैं, तो वो तो मैं हाँ बाकी में congress है, तो वो तो अब मेजोरिटी के मतलब वो मुझे नहीं लगता कि अपना चीफ मिनिस्टर का वो भी देख रहे हैं।
हम्म। nc के साथ गठबंधन है, उसमें 51 में nc लड़ रही है और बाकी में congress. हम्म।
मुझे लगता है सबसे बड़ी जो पार्टी बन के उभरने के जिसके चांसेस हैं वो है national conference. वो भी इसलिए है क्योंकि वो congress के साथ मिलकर लड़ रही है, तो वोट का जो कंसोलिडेशन होगा वो होगा जो हमें लोकसभा वाले जो अभी चुनाव हुए तो उसमें भी देखने को मिला।
हम्म। हम्म।
वो बात अलग है कि omar abdullah खुद हार गए, श्रीनगर से वो इंजीनियर रशीद से हार गए, लेकिन उनकी पार्टी ने दो सीटें जीती, तो ये है।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात ये कि जम्मू में जो सीटें हैं, जम्मू की जो अड़तीस उनतालीस सीटें हैं उस पर bjp बहुत अच्छा करेगी, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि bjp का जम्मू में गढ़ है और bjp जम्मू में एमपी भी वहीं से हैं, जितेंद्र सिंह जो हैं, तो bjp वहाँ अच्छा करेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
congress के वहाँ थोड़े से गेन के चांसेस हैं क्योंकि congress ने भी लोकसभा इलेक्शन में पिछले बार से वहाँ बेहतर प्रदर्शन किया है, तो उनको उम्मीद है कि, और सीटें भी इसी तरीके की बंटवारा हुआ है nc और congress के बीच में कि congress वहाँ पे ज़्यादा मतलब ज़्यादा सीटें वो जम्मू में हैं और वैली में जो है मैक्सिमम सीटें nc के पास है।
हम्म। nc के पास है।
रह गई बात pdp की। pdp अब उतनी स्ट्रॉन्ग पार्टी है नहीं।
हम्म।
कई सालों तक घाटी में, जम्मू में सिर्फ दो ही पार्टी ज़्यादा थी, nc और pdp. congress धीरे धीरे फेड आउट होती गई, फिर bjp धीरे धीरे आगे बढ़ी, बट bjp जम्मू के आगे कभी वैली की तरफ bjp का कोई सपोर्ट नहीं हुआ।
हम्म।
आज भी इस बार भी इलेक्शन में आप देख लेना कि bjp वैली में ज़्यादा पार्टी सीटें नहीं लड़ेगी, उनके प्रॉक्सीज जो हैं, जो उनके जो सपोर्ट करते हैं bjp को, जो लीडर, वो लड़ेंगे, अपनी पार्टी से लड़ें, चाहे सज्जाद लोन की जो पार्टी है वो लड़े।
हम्म। हम्म।
bjp अपने कैंडिडेट नहीं खड़े करेंगे क्योंकि उनको पता है कि वो नहीं जीतेंगे, तो वो कुछ ऐसे लोगों को सपोर्ट ज़रूर करेंगे बाहर से जो अगर जीत जाते हैं तो वो bjp के फेवर में जाए।
हम्म।
तो कोई भी पार्टी इस टाइम पे इस स्थिति में नहीं है कि they could get a majority of their own. तो चीफ मिनिस्टर कौन बनेगा, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल है।
हम्म। हम्म। क्योंकि कई जो बड़े नाम हैं, जैसे मैं नाम कहूँ mehbooba mufti, गुलाम नबी न-, नबी आज़ाद और farooq abdullah, इन तीनों ने ये कहा कि, अ, इलेक्शंस ना लड़ने की भी इनकी काफ़ी बात चली।
एक नबी आज़ाद,
mehbooba mufti ने तो कुछ दिन पहले ही ये, भले ये बात कही।
mehbooba mufti, तो mehbooba mufti तो देखिए वो उन्होंने अपनी बेटी इल्तिजा मुफ्ती को इस बार चुनाव में टिकट दिया।
हम्म।
थर्ड जनरेशन है मुफ्ती की जो कि चुनाव में लड़ेंगी। और इल्तिजा ने कुछ दिन पहले ही एक इंटरव्यू में बोला है कि मतलब pdp किंग मेकर का रोल प्ले करेगी और किसी भी पार्टी को मेजोरिटी नहीं आएगी।
हम्म।
तो ये एक समझ लीजिए कि उन्होंने अपना सबमिशन कर ही दिया कि भाई हम चीफ मिनिस्टर बनाने की पोजीशन में तो नहीं है क्योंकि हम मेजोरिटी नहीं ला पाएंगे।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है कि congress और nc अगर सबसे बड़ा दल बन के उभरती है तो हो सकता है omar abdullah फिर से एक बार चीफ मिनिस्टर बने।
हम्म।
farooq abdullah अब काफ़ी उम्र हो चुकी है उनकी और वो से भी अपने मतलब उम्र को एक तरह से सौंप चुके हैं अपनी राजनीतिक विरासत, तो वो शायद हो सकता है कि omar abdullah बने।
बिल्कुल।
और अगर bjp ज़्यादा सीटें लाती है जम्मू में और उसको ये होता है कि भाई कुछ इधर उधर कर ले, देखिए एक बात याद रखिए कि चाहे national conference हो चाहे pdp हो, इन दोनों का bjp के साथ पहले भी गठबंधन हो चुका है।
हम्म।
जब वाजपेयी जी की सरकार थी तब national conference सरकार में शामिल थी, फिर bjp और pdp ने मिलकर तो स्टेट गवर्नमेंट ही बना ली। ठीक है, आर्टिकल 370 के बाद रिश्ते बहुत बदल गए और अभी bjp के साथ जुड़ना बिल्कुल सुसाइडल होगा किसी के लिए भी, क्योंकि तो वो अलग बात है।
हम्म।
लेकिन राजनीति में हमने ऐसे ऐसे समीकरण बनते हुए देखे हैं, आपने भी देखे हैं कि जो कभी उम्मीद नहीं की जा रही थी कि भाई ये दो लोग कभी साथ आ सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
फॉर एग्जांपल बिहार में लालू और नीतीश, कभी उम्मीद नहीं थी, या उत्तर प्रदेश में मायावती और अखिलेश, तो सर्वाइवल के लिए या मतलब पावर के लिए लोग करते हैं।
हम्म।
तो उस केस में ये हो सकता है कि अगर bjp जम्मू में बहुत अच्छा करती है और उसको कुछ सीटों की ज़रूरत होती है और वो किसी के साथ pdp या कोई स्प्लिंटर ग्रुप जो जिसके तीन चार या कुछ इंडिपेंडेंट, तो उस चांस में ये हो सकता है कि bjp को इस बार शायद इतिहास रचने का मौका मिल जाए और कश्मीर, jammu kashmir में उनका अपना पहला बार कोई चीफ मिनिस्टर बन जाए।
हम्म। सर, आ, इन सब नामों में अभी omar abdullah का सबसे ऊपर नाम है, और कोई कैंडिडेट आपको लगता है जो, अ, अभी उस पोजीशन में है?
बिल्कुल नहीं, देखिए अगर congress का तो कोई ऐसा बहुत, congress के सबसे बड़े चेहरे थे ghulam nabi azad, तो वो congress छोड़ के उन्होंने अपनी पार्टी बना ली।
हम्म, उन्होंने भी छोड़ दिया।
उन हाँ कि वो फिर बाद में ऐसी भी खबर आई कि भाई congress में वापस आने के इसमें है, लेकिन वो वो सब खबरें तो चलती रहती हैं सत्ता के गलियारों में जो हम लोग कहते हैं।
खबरें ये भी थी कि हो सकता है पहले वो bjp के साथ जाएं, लेकिन ऐसा कुछ दिख नहीं रहा। हाँ,
तो मुझे लगता है कि मतलब एक जो नाम है कि omar abdullah, ऐसे अगर उनकी वो जो अलायंस है congress और nc का, if they manage to get majority और if they can cobble up a majority from independent और अदर, क्योंकि बहुत सारे देखिए इस बार सेपरेटिस्ट और ऐसे लोग जो उस तरीके के हैं वो भी चुनाव लड़ रहे हैं जो पहले नहीं लड़ते थे।
भी चुनाव लड़ रहे हैं। हम्म।
जमात इस्लामी के कुछ लोग जो कि पहले चुनाव को बिल्कुल बहिष्कार करते थे वो भी चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तो अब वो अफजल गुरु के भाई लड़ रहे हैं, इंजीनियर रशीद के परिवार के लोग लड़ रहे हैं।
जिसमें अफजल गुरु के भाई भी शामिल हैं। हम्म।
इंजीनियर रशीद, दर्शकों को बता दूं, वो आज भी जेल में है, यूएपीए के टेरर फंडिंग के चार्जेस लगे हुए हैं उन पर, वो बेल के लिए अप्लाई कर रहे हैं। लेकिन तो वो ऐसे लोग bjp के साथ जाएंगे या वो nc के साथ आएंगे, ये तो सीट पे डिपेंड करेगा कि वो कितनी सीटें ला सकते हैं और उनके पास कितना ये है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये एक
बट क्या पार्टियां कतराएंगी उनके पास जाने के लिए, क्योंकि एक कॉन्फिडेंस लूज हो सकता है अगर एक सेंटिमेंट वहाँ पर जो लोग हैं, वोटर्स हैं, उनके साथ वो नहीं रहा तो।
क्या मेरा ये मानना है कि फॉर एग्जांपल अगर आप इंजीनियर रशीद की ही बात कर लें तो वो तो चुन के आए हैं, मतलब जनता ने उनको चुना है और वो अभी कन्विक्ट नहीं है, वो एक्यूज्ड है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसमें किसी इंसान को के पास इसलिए नहीं जाना कि वो अक्यूज्ड है। कोर्ट का प्रोसेस है, हमने कई बार देखा है लोग अक्यूज होते हैं, बाद में वो कोर्ट से पूरी तरीके से बरी हो जाते हैं। तो इसलिए ये कि मतलब बाद में पार्टीज़ उनके पार्टी के साथ या जो सपोज फॉर एग्जांपल अफजल गुरु के भाई, अफजल गुरु के भाई और अफजल गुरु दो अलग लोग हैं।
हम्म। बिल्कुल।
अफजल गुरु ठीक है, he was a convicted terrorist and he got what he deserve, but उनके भाई को या उनके परिवार वालों को उस पर ये करना वो मेरे ख्याल से वो गलत है।
hmm. हम्म। हम्म।
तो ये चुनाव बहुत इंटरेस्टिंग है। चार तारीख को जब नतीजे आएंगे उसके बाद फिर हम लोग बैठेंगे, जैसे बैठते हैं हम लोग अपना एनालिसिस लेके। तो ये इस बात को मेरे बिल्कुल गांठ बांध लें आप और दर्शक भी कि चार तारीख को तो जम्मू और कश्मीर के इलेक्शन का फैसला नहीं होगा कि कौन सत्ता में आएगा और कौन दोबारा सरकार बनाएगा।
हम्म। हम्म।
अभी की जो ग्राउंड स्थिति है उसमें हाँ ये ज़रूर है कि nc और congress का जो गठबंधन है वो सबसे स्ट्रांग है और उसके बाद bjp जम्मू में बहुत स्ट्रांग है, इसमें कोई दो राय नहीं।
काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। हम्म।
pdp के अंदर अब वो ताकत नहीं है कि वो कुछ बहुत कमाल कर पाए।
हम्म।
किंग मेकर हाँ ठीक है, ये भी हो सकता है कि जम्मू congress, nc और pdp तीनों मिल के सरकार बना लें, मतलब राजनीति में कुछ भी हो सकता है।
बिल्कुल।
लेकिन हाँ ये जो इंडिपेंडेंट्स हैं और ये जो सेपरेटिस्ट और ये इन लोगों के, ये भी एक, ये भी एक देखना होगा कि मतलब किस तरीके से ये आगे बढ़ते हैं।
इनका भी एक काफ़ी बड़ा रोल होगा।
तो ये बहुत मुख्यमंत्री के, के लिए अभी बस मुझे जो एक नाम जो दिखता है कि हाँ अगर ये अलायंस congress और का वो है मतलब आपके omar abdullah.
omar abdullah. तो देखिए आने वाले चुनावों में jammu kashmir में क्या होने वाला है, jammu kashmir का अगला मुख्यमंत्री कौन बनेगा, ये आपको कुछ समय बाद ही पता चलेगा। लेकिन तब तक के लिए आप डीएनए को देखते रहिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइए। Stay tuned.